इस लेक्चर में Padma Awards के बारे में डिस्कस करेंगे। 2022 में जो पद्मा अवार्ड दिए जा रहे हैं, अभी रिसेंटली अनाउंस किए, और कब अनाउंस किया जाता है इनका? देखो, अनाउंसमेंट यानी कि घोषणा इनकी हर साल होती है रिपब्लिक डे की ईव पे। ईव का मतलब क्या होता है? ईव का मतलब होता है जैसे आज का दिन है, आज कितनी तारीख है? आज भाई साहब 28 जनवरी है। आज की ईव की बात करें तो 27 जनवरी की शाम को बोलेंगे ईव, यानी कि रिपब्लिक डे 26 जनवरी की ईव क्या हुई? 25 जनवरी की शाम, उसको ये डिक्लेयर किए जाते हैं हर साल 25 जनवरी की शाम को रिपब्लिक डे की ईव को हर साल घोषणा की जाती है। इस साल जो की गई 128 लोगों को ये अवार्ड दिए जाएंगे। ये ध्यान रखना 128 डे, ये बाद में आएगा, इसके लिए एक कंफ्यूजन होगा आपको। इसमें 128 पीपल के लिए अनाउंस किया गया है। इसमें कुछ वेटरन पॉलिटिशियन है, प्रसिद्ध राजनेता हैं, कुछ बिजनेसमैन हैं, कुछ साइंटिस्ट हैं, डॉक्टर हैं, आर्टिस्ट हैं, कुछ ऑर्डिनरी पीपल हैं, साइंटिस्ट और डॉक्टर भी हैं, याद रखना ये भी, ये आपको बाद में कंफ्यूजन करेगा। पब्लिक सर्विस के लिए जो अपनी मान लो कोई कंट्रीब्यूशन देता है, अपना योगदान देता है लोगों की सेवा करने के लिए, उसको ये अवार्ड दिया जाता है। और देखो आपको पहले ही बता दूं, जो पद्मा अवार्ड है ये तीन कैटेगरी में आते हैं, उनको पढ़ेंगे अभी हम। और एक भारत रत्न है जो सबसे बड़ा अवार्ड भारत रत्न है हमारे इंडिया में। और ये अवार्ड का मतलब ये होता है मिलने का, सिर्फ ऐसा नहीं होता अवार्ड मिल गया तो इसमें कुछ ऐसा है कि कुछ अलग नहीं हुआ, भाई साहब होता है कैसे? देखो जो भारत रत्न दिया जाता है या पद्मा अवार्ड, इसमें कुछ मनी नहीं दी जाती, पैसा नहीं दिया जाता। लेकिन अगर मान लो जैसे किसी को भारत रत्न मिल गया ना भाई साहब, उसकी रैंकिंग हो जाती है कैबिनेट मिनिस्टर के लगभग बराबर। कैबिनेट जो मिनिस्टर होते हैं, और कैबिनेट जो मिनिस्टर होते हैं मंत्री भाई साहब इलेक्शन से बनता है, और वो तो हो सकता है अगले पाँच साल में रिटायर हो जाए क्योंकि लोग किसी और को वोट दे दे। लेकिन अगर किसी को एक बार भारत रत्न मिल गया, वो तो भाई साहब फिर जिंदगी भर उसके पास ये रैंकिंग आ जाएगी। जो कैबिनेट मिनिस्टर को फैसिलिटी मिलते हैं ना, घर मिलता है, सिक्योरिटी मिलती है। जैसे मान लो सचिन तेंदुलकर को मिल गया भारत रत्न, मिला हुआ है, अब उसके पास इतनी फैसिलिटी होंगी भाई साहब सचिन तेंदुलकर के पास जो कैबिनेट मिनिस्टर के पास होती है। अगर उसको सिक्योरिटी चाहिए, सिक्योरिटी मिलेगी, सिक्योरिटी मिलेगी जैसे मिनिस्टर को मिलती है, जैसे मिनिस्टर को मिलती है, समझ रहे हो? तो ऐसी फैसिलिटी भी मिलेंगी उसको। पद्मा अवार्ड में भी उससे कम मिलती है फैसिलिटी, लेकिन कुछ इस तरह की ही मिलती हैं। एक आदमी है भाई साहब वेस्ट बंगाल के फॉर्मर चीफ मिनिस्टर, पूर्व ये मुख्यमंत्री हैं वेस्ट बंगाल के, ये बुद्धा देव भट्टाचार्य जी या बुद्धा देव भट्टाचार्य हो सकते हैं इनका नाम। इन्होंने इनकार कर दिया, रिफ्यूज कर दिया लेने से पद्मा अवार्ड को। क्या कोई पर्सन इनकार कर सकता है? इसके बारे में भी जानेंगे हम। तो स्टार्ट करते हैं पद्मा अवार्ड से। पद्मा अवार्ड देखो हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है भारत रत्न के बाद। भारत रत्न सबसे बड़ा है, उसके बाद यह है। और भारत रत्न भी और पद्मा अवार्ड भी दोनों ही ये, ये 1954 में बनाए गए थे, 1954 में, उन्नीस सौ चौवन में।
जो ये अवार्ड हैं तीन कैटेगरी में होते हैं पद्मा अवार्ड। एक है Padma Vibhushan, ये सबसे बड़ा होता है Padma Vibhushan. पद्मा अवार्ड में तीन तरह के होते हैं, Padma Vibhushan, Padma Bhushan, पद्मश्री। याद कैसे करेंगे कि पद्मा अवार्ड में सबसे बड़ा कैसा है? जिसका सबसे बड़ा नाम वो सबसे बड़ा अवार्ड। Padma Vibhushan सबसे बड़ा नाम है विभूषण, फिर वह भूषण, इससे छोटा, उससे छोटा श्री, तो सबसे छोटा श्री, फिर भूषण, फिर Padma Vibhushan, और फिर इन तीनों से भी बड़ा कौन है? भारत रत्न, वो तो याद हो गया। ये कुछ इस तरह के दिखाई देते हैं, ये Padma Vibhushan, Padma Bhushan, ये पद्मश्री, ये अवार्ड हैं। ये मान लो कोई पब्लिक सर्विस के लिए कोई अपनी अचीवमेंट देता है, यानी कि कोई अपना कंट्रीब्यूशन योगदान देता है, तो उसके अचीवमेंट को रिकॉग्नाइज करने के लिए अवार्ड दिए जाते हैं। ये इनकी लिमिटेशन और एक्सेप्शन क्या है? देखो इसमें क्या है, कोई भी कैश अवार्ड नहीं दिया जाता, ना ही तो भारत रत्न में और ना ही इस पद्मा अवार्ड में कैश अवार्ड नहीं दिया जाता। यानी कि कोई कैश मान लो दे दें तो भाई साहब इन अवार्ड की बेइज्जती होगी ना, कि आपने मान लो पचास लाख एक करोड़ का इनाम दे दिया, क्या इस इनाम जो अवार्ड है इसकी कीमत सिर्फ इतनी है? इतनी नहीं है, इनसे कहीं ज़्यादा है, क्योंकि भारत रत्न क्या है, बहुत सबसे बड़ा अवार्ड है हमारे इंडिया का। ऐसी पद्मा अवार्ड उनके बाद आते हैं। इसमें क्या है, सिर्फ एक सर्टिफिकेट दिया जाता है, एक प्रमाण पत्र, उसे साइन करके कौन देते हैं? प्रेसिडेंट। और इसमें एक मेडल दिया जाता है, जो आप मेडल जिसको मिल गया, मान लो आपको मिल गया अवार्ड, मान लो आपने अच्छे काम कर दिए, कोई मिल गया आपको अवार्ड, तो कोई पब्लिक फंक्शन में आप जा रहे हो या कोई गवर्नमेंट फंक्शन में जा रहे हो, वहाँ पे आप इसको पहन सकते हो। ये जैसे अवार्ड मिलता है, ये भाई साहब लगी हुई है, ये इस पर रेड कलर की पट्टी सी, इससे आप पहन सकते हो। जैसे आप अपने जो आपका कार्ड होता होगा ना, एडमिट कार्ड स्कूल वगैरह में जैसे आप जाते हो आपका कार्ड बनता है इसी तरह का आइडेंटिटी कार्ड, इसकी तरह इसको पहन सकते हो आप गवर्नमेंट फंक्शन वगैरह में। लेकिन एक बात याद रखनी है, ये इस साल के 2021 के प्रीलिम में पूछा था टाइटल से रिगार्डिंग। ये आप टाइटल अपने नाम में यूज नहीं कर सकते, नहीं तो प्रीफिक्स नहीं सफिक्स, या तो अपने नाम के पहले भी यूज नहीं कर सकते, नाम के बाद भी नहीं कर सकते, ये आपको याद रखना है। हाँ, लेकिन जो पद्मा अवार्ड या भारत रत्न है वो देखो, जैसे किसी को अवार्ड दिया तो इस साल अवार्ड दिया पद्मा अवार्ड, फिर ये अवार्ड पद्मा अवार्ड या भारत रत्न पाँच साल तक उसे नहीं दिए जा सकते। जैसे मान लो पद्मश्री दे दिया, उसे Padma Bhushan या Padma Vibhushan या भारत रत्न देना तो पाँच साल के बाद ही दिया जा सकता है, पाँच साल के अंदर नहीं दिया जा सकता। और ये जो टाइटल का बात है ना, टाइटल देखो, ये जो टाइटल है, मान लो किसी को भारत रत्न मिल गया तो वो अपने नाम के आगे पीछे इसको नहीं लगा सकता। नाम के आगे पीछे लगाने का मतलब है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में जो डॉक्यूमेंट होते हैं ना उसके, जैसे मान लो आधार कार्ड है या उसका कोई पैन कार्ड है या कोई भी डॉक्यूमेंट है, उसमें नाम में नहीं लगा सकता कि भारत रत्न राम कुमार सिंह या भारत रत्न राजेश प्रसाद, ऐसे यूज नहीं कर सकता। या अपने नाम के पीछे कि मान लो लगा लिया प्रकाश भारत रत्न, टाइटल पीछे लगा दिया, क्लेन की तरह, टाइटल की तरह, सरनेम की तरह, ऐसे यूज नहीं किया जा सकता। हाँ, डॉक्यूमेंट के बिना वैसे ही मान लो बोलने के लिए यूज कर सकते हैं कि भारत रत्नी राजेश प्रकाश सिंह, ऐसे यूज कर सकते हैं, समझ रहे हो ना। लेकिन डॉक्यूमेंट में यूज नहीं कर सकते, ना ही प्रीफिक्स की जगह जगह और ना ही सफिक्स की जगह। इसमें देखो हर साल 120 अवार्ड से ज़्यादा ये पद्मा अवार्ड नहीं दिए जाते। देखो मैंने स्टार्टिंग में कहा था 128 पीपल के लिए दिया है इस साल, तो ये कैसे दिया? क्योंकि देखो इसमें ना 120 अवार्ड में ये इंक्लूड नहीं होते। पोस्टुमस, पोस्टुमस का मतलब है किसी को मरने के बाद, मरने के उपरांत अवार्ड दिया जाता है, तो पोस्टुमस जिसको अवार्ड दिया जाता है वो 120 में काउंट नहीं होते, और ना ही एनआरआई या फॉरेनर इसमें काउंट होते, समझ रहे हो। जो एनआरआई नॉन रेजिडेंट इंडियन होते हैं या फॉरेनर विदेशी को कोई अवार्ड दिया जाता है वो भी 120 में नहीं आते। इनसे बाहर यानी कि 8 पीपल कौन हो सकते हैं, या तो पोस्टुमस, एनआरआई या फॉरेनर हो सकते हैं इस साल जिनको दिया गया है। एलिजिबिलिटी क्या है, किस किस को दिया जा सकता है ये? इसमें किसी भी पर्सन को दिया जा सकता है, चाहे वो किसी भी नस्ल का हो, रेस का, किसी भी ऑक्यूपेशन का हो, कोई काम करता हो प्राइवेट में, जॉब में कोई में हो, ये चाहे किसी पोजीशन पे हो, किसी भी सेक्स का हो, मादा हो, नर हो, मेल फीमेल यानी कि नर नारी कोई भी हो। लेकिन हाँ, ये गवर्नमेंट सर्विस में जो काम करते हैं, गवर्नमेंट सर्वेंट, जैसे कोई गवर्नमेंट अधिकारी है, चाहे पीएसयू में काम करता है, उनको नहीं दिया जाता। लेकिन हाँ, एक्सेप्ट डॉक्टर और साइंटिस्ट, कोई डॉक्टर साइंटिस्ट गवर्नमेंट जॉब में उनको दिया जा सकता है, ये एलिजिबल है, बाकी और कोई एलिजिबल नहीं है। ये अवार्ड देखो दिए जाते हैं स्पेशल सर्विस के लिए, जब उस आदमी ने स्पेशल सर्विस हो, लॉन्ग सर्विस के लिए नहीं, स्पेशल सर्विस के लिए, कोई उसने अच्छी सर्विस दी है, लोगों की भलाई के लिए काम किया, तब एक्सीलेंस प्लस की तरह उसे रिकॉग्नाइज किया जाता है। कौन नॉमिनेट कर सकता है, मान लो किसको अवार्ड दिया जाता है, कैसे चूज करते हैं कि इस आदमी को देना है, कोई भी कर सकता है भाई, एनी सिटीजन ऑफ इंडिया, कोई भी भारत का नागरिक किसी का नाम भेज सकता है गवर्नमेंट के पास, नॉमिनेट कर सकता है। मान लो मैं कल को आपका नाम मैं भेज दूं, मान लो कोई स्टूडेंट है उसका नाम भेज दूं, भाई ये अच्छा स्टूडेंट है, इसने अच्छा काम किया, उसका भेज दूं, या मान लो कल को आप मेरा नाम भेज दो, है कि नहीं, मैं तो मजाक कर रहा हूँ यार। मान लो आप कह दो कि ये अच्छा टीचर है, पढ़ाता है फ्री में, अच्छा समझाता है, तो आप मेरा नाम भेज दो, या फिर मैं खुद ही भेज दूँ अपना नाम, खुद भी भेज सकते हैं। इसमें वन कोई भी नॉमिनेट कर सकता है ओन सेल्फ को, अपने आप को नॉमिनेट कर सकता है। किसको नॉमिनेट करते हैं, कैसे करते हैं, प्रोसीजर कैसा होता है, इसमें कोई भी आदमी, कोई भी अपने आप को भी या दूसरे आदमी का नाम भेज सकता है ऑनलाइन फॉर्म में। एक फॉर्म भरा जाता है, फॉर्म के साथ सारी डिटेल भरनी होती है। मान लो किसी ऑर्गेनाइजेशन का सपोर्ट करना है कि ऑर्गेनाइजेशन को दिया जाए या किसी सिंगल पर्सन को, तो उसकी सारी डिटेल भेजनी होती है। और इसमें 800 वर्ड का एक एस्से लिखना होता है। एस्से किस पे, जो उसने काम किया है, जो उसने काम किया है उसके पोटेंशियल के लिए कि ये ये काम किया है, यहाँ यहाँ पे इतना काम किया है, इस साल से काम करता आ रहा है, इतने साल से, वो उस काम के बारे में लिखना होता है। अब ये किसके पास आता है, ये जो फॉर्म भरा है ये आता है भाई साहब एक कमेटी के पास। एक पद्मा अवार्ड कमेटी बनाई जाती है, पद्मा अवार्ड कमेटी। ये इसके पास सारे नॉमिनेशन आते हैं पद्मा अवार्ड कमेटी के पास। ये कमेटी कौन बनाता है? प्राइम मिनिस्टर, खुद प्रधानमंत्री बनाते हैं, हर साल बनाते हैं कमेटी। और इस कमेटी में मेंबर कौन होते हैं? इस कमेटी में सदस्य होते हैं भाई साहब इसमें कैबिनेट सेक्रेटरी तो इसके हेड होते हैं और कैबिनेट सेक्रेटरी सबसे बड़ी पोस्ट होती है भाई साहब आईएएस की। Cabinet secretary directly prime minister के अंडर ये काम करते हैं। आईएएस जब बनोगे आप, प्रमोशन होके कैबिनेट सेक्रेटरी बनोगे, डायरेक्ट प्राइम मिनिस्टर के अंदर, समझ रहे हो, काम करोगे। ये कैबिनेट सेक्रेटरी के साथ साथ, क्योंकि ये कमेटी के अध्यक्ष होते हैं, इनके साथ साथ और भी मेंबर होते हैं, जैसे होम सेक्रेटरी ये भी आईएएस होते हैं, सेक्रेटरी ये भी आईएएस होते हैं, सेक्रेटरी जो प्रेसिडेंट के होते हैं। फोर से सिक्स एमिनेंट पर्सन होते हैं, कुछ प्रसिद्ध मेंबर होते हैं इसके, चार से छह मेंबर इसके हो सकते हैं इस कमेटी के। ये कमेटी जिसका नॉमिनेशन का रिकमेंडेशन करती है, सबमिट कर देती है प्राइम मिनिस्टर को। फिर प्राइम मिनिस्टर इसकी रिकमेंडेशन को, जो भी सिफारिश की है इस कमेटी ने, भेज देते हैं प्रेसिडेंट के पास अप्रूवल के लिए। जब प्रेसिडेंट अपने साइन कर देते हैं, अनुमति देते हैं अप्रूवल, तो वो नाम तय हो जाते हैं कि इनको मिलेगा इस साल अवार्ड। जो रिसिपेंट है उनकी कंसेंट जरूरी है क्या? उनकी अनुमति लेना जरूरी है कि आपको अवार्ड दिया जाए या नहीं दिया जाए? उनकी अनुमति लेनी पड़ती है। कोई भी ऐसी प्रोविजन नहीं है कि उनकी रिसिपेंट की अनुमति लेनी पड़ती है नहीं। रिसिपेंट मतलब जिसको अवार्ड दिया जा रहा है, जो अवार्ड रिसीव करेगा, लेगा, उस अनाउंसमेंट से पहले किस उनकी रिटर्न परमिशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ, अनाउंसमेंट से पहले, घोषणा करने से पहले, जैसे 26 जनवरी से पहले 25 जनवरी की शाम को घोषणा करते हैं, उस घोषणा से पहले हर एक रिसिपेंट को जिसको अवार्ड दिया जाएगा इस साल का, हर एक रिसिपेंट को मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर से कॉल जाता है। होम मिनिस्टर तो नहीं करते, लेकिन उनके जो सेक्रेटरी वगैरह, उनके जो अधिकारी अफसर होते हैं छोटे, वो करते हैं, कॉल करते हैं, उन्हें बताते हैं कि भाई साहब आपको इस साल का अवार्ड मिलने वाला है। इन केस अगर मान लो रिसिपेंट चाहता है कि मुझे ये अवार्ड नहीं लेना, मेरा नाम यहाँ से डिलीट कर दो, मुझे नहीं लेना, मैंने बस भर दिया नॉमिनेशन या किसी आदमी ने सपोर्ट किया उसका नाम, तो मुझे नहीं लेना, वो मना कर दे, तो वो मना कर सकता है, उसका नाम हटा दिया जाएगा, रिमूव कर दिया जाएगा, क्योंकि ये सारा अनाउंसमेंट से पहले ही तय हो जाता है। ये नोट करके रखना है कि 1954 में जब ये अवार्ड बनाए थे, भारत रत्न भी बनाया था और Padma Vibhushan बनाया था एक अवार्ड। यही तीन कैटेगरी में था Padma Vibhushan, इसकी तीन कैटेगरी थी सब, पहला वर्ग, दूसरा वर्ग, तीसरा वर्ग Padma Vibhushan के। लेकिन बाद में 1955 में इसके नाम चेंज कर दिए, पहला वर्ग को कर दिया Padma Vibhushan, दूसरे वर्ग को कर दिया Padma Bhushan, तीसरे वर्ग को कर दिया पद्मश्री। तो यही था इसके बारे में।